है गाइज गुड मॉर्निंग और अभी सुबह के दस बज रहें दस बज के 33 मिनट हो रहें तो गाइज मैं बताता हूं कि आज बहुत दुखी हूं क्योंकि जो मेरी बकरी बच्चा दी थी आज वो इस्पायर हो चुकि है और उसका बच्चा तडप रहा हूं यहां पर यहां पीता के जैसा अपने बच्चे के जैसा उसको मान रहा है हमेसा उसे के सात्ट रहता हूं इसको ले कर खुंता है तो आप लोग को देखा था हूँ आए चलिए दिखाता हूं कि तो इस देखाता हूं ळोको थोड़ा पस्व'M करेना एदिखें लौनियर पोशी नगै को अजयने के लिए पार रहा हूँ नगैने आफे लिए लिए को नाइटार्थ ही लिए जाभी को रहा हूँ भशुटा भी जाइब कर दो तो गाइस देख सकते आप लोग यह देखिए यह देखिए उसको भगा रहा तभी और अपने मतलब यह कुट्टे के पास भाग भागा अब बार बार इसको भगा रहा है तो गाइस देख लिए कहीं सो भागा कर भागा रहा है इसको देखिए यह देखिए इसी के पास दौड रोड जा रही है मैं बता दूँ कि उसकी माँ इसपायर हो चुकी है और बहुत मतलब रात दिन कम से कम दो से तीन दिनों चिलाती रही चिलाती रही तब जाकर हम लोग वह ऐसे भी गाय का दूद लगा चुके हैं उसको गाय का दूद पीती है लेकिन वह अपने मतलब मेरा मोटू अक आगय पीखे घूमती रहती है यह उसी आपना पिता मॉंती और दिन रात उच्पी पीखे घूमती रहती है तो गायीज मैं बता दूद कि बहुत होते हैं कुत्टे भी समझदार होते हैं जो इंग्रस में कहा है दड़ा की जे़ेवा फैथ फ्ठी अ अब दूद के लिए निपल पकड़ाना पड़ता है पॉटल का बॉटर से दूद पीना पड़ता है और उसको तो मा का प्यार पता ही नहीं और दूसरी बात की अभी जो मेरा डॉगी कुटा है वही उसका मा उसकी पिता जी का फर्च निबारा तो मेरे डॉगी के और मेमने के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब को जरूर बनता है गाईज और जादा सेयर करें इस वीडियो को दूनिया वाले देखें कि बेजुमान जानवर को भी दिमाग होता है बुद्धी होती है और ज्यान होता है कि हमारे साथ कैसे रहते हैं और हमारे जीवन में कैसे वो लोग अभी कैसा अपना निभा रहा हैं तो आप लोग देख सकते हैं वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद और वीडियो अगर अच्छी लेगी तो लाइक शेयर कमेट जरू करें और चैनल पर नयों होतों गाईद सब्सक्राइब जरू करें धन्यवाद